सुशान सिंदाचबोट केज को लेकर मामले ने कई नए रुख अक्तियार कर लिये हैं एक दरफ जहां इस केज से ड्रक्स कनेक्शन की बाते सामने आई तोहीं अब शिवशे ननेता संजेर रौथ और कई बॉलिवूड सिलेप से अक्यली भिड़ चुकी हैं एक्ट्रेस कंगना रौथ कंगना रौथ को मुंबई ना आने की धम की तो दुसरी ओर कंगना ने ताल छोक कर कहा 9 सिप्तंबर को आ रही हूं मुंबई किसी के बाप में दम है तो रोक कर दिखा दे जी हां बॉलिवूड क्वेन कंगना रौथ ने पूरी तरह से बॉलिवूड इंडस्ट्री, महरास्टर सरकार और मुंबई पूलिस के खिलाफ मुर्चा संभाल दिया है कंगना रौथ ने ट्वीट कर यह जानकारी दी कि शिवशेना निता संजे रौथ ने उन्हें मुंबई ना आने की धंकिती है कंगना ने ट्वीट कर लिखा था कंगना कहती है मुंबई की गलियों में आजादी के बाद अब यह खुली धंकिया मुंबई पाकिस्तान अधिकरित कश्मीर जैसा क्यों महसूस हो रहा है कंगना के स्ट्वीट के बाद काफी लोगों ने उन्हें सपोर्ट किया और कहा कि मुंबई किसी के बापका नहीं है यह भारत का एक राज्जे है और सम्विधान के नुसार इस देश का नागरे किसी भी राज्जे में रह सकता है और रुचकार कर सकता है हलाकि मुंबई की तुलना प्योके से किये जाने पर कई बॉलिवूट सेलेपस ने कंगना के खिलाफ ही गुस्सा जाहिर किया लिकिन अब मुंबई ना आने की धंकी के बीच कंगना ने एक और ट्वीट किया है और लिखा कि नौ सेप्टमबर को मुंबई आ रही है अगर किसी के बाप में हिम्मत है तो रोक कर दिखाओ कंगना ने ट्वीट कर लिखा I see many people are threatening me to not come back to Mumbai So I have now decided to travel to Mumbai This coming week on 9th September I will post the time when I land at the Mumbai airport किसी के बाप में हिम्मत है तो रोक ले कंगना कहती है मैं देख रही हूँ कि काफी लोग मुझे धंकी दे रहे हैं कि मुंबई वापस नहीं आना इसलिए मैंने ये फैसला किया है कि मैं अब 9th September को मुंबई वापस जाऊंगी मैं वो समय भी शेर करूँगी जब मैं मुंबई हवाया डिप पर उतरूँगी किसी के बाप में हिम्मत है तो रोक ले अब कंगना के स्ट्वीट के बाद सोचल मीडिया पर बायानों का बबंडर मच चुका है काफी लोग कंगना को सपोर्ट कर रहे हैं और लोग उन्हें शेरनी और क्वीन कहके बुला रहे हैं कंगना रनौत किस ललकार पर लोगों ने कुछ इस तरह से रियक्शन दिये I would welcome you with flowers if I lived in Mumbai कंगना team is so fearless now after fighting justice for Sushan that the entire Bollywood is after her but same says ready for all nothing can stop the tigress despite her situation is like hats off to you lady we will back you always Mumbai हिंदुस्तान की शान है वहाँ पर कंगना है इसलिए हमें अभीमान है इसलिए गद्दार परेशान है नश्रुद्दीन आमीर खान बोले इंडिया में डर लगता है तो hero कंगना बोले मुंबई में डर लगता है तो villain जो आज कंगना को कह रहे है मुंबई मताना उन्होंने कभी नश्रुद्दीन आमीर खान को बोला की अब इंडिया में मताना कंगना को मुंबई में नाखुसने देने का कंगना पर निशाना साथते हुए कहा था कि वह मुंबई में रहती है और फिर भी यहां के पुलिस पल की अलोचना करती है कंगना का ऐसा कहना शर्मनाक है संजे रावत ने लिखा हम कंगना से विनबर निविदन करते हैं कि वह मुंबई ना आए यह मुंबई पुलिस का अपमान करने जैसा है और ग्री मंत्राले को इस पर कर्रवाई करने चाहिए